Hindi cinema में साउथ के सिनेमा यानी दक्षिण से नॉर्थ इंडिया माने उत्तर भारत में बने हमारे सिनेमा, कहें कि हिंदी सिनेमा माने बॉलीवुड में अपनी एक खास जगह बनाई है। लेकिन नब्बे का दशक आते आते फ़िल्मों में न केवल कहानियाँ बदली, बल्कि उनके बनाने का सिलसिला भी बदल गया। एक बार फिर से दक्षिण भारत ने हिंदी सिनेमा में अपनी पकड़ बनाने के लिए अपनी फ़िल्मों के डब वर्जन्स के साथ धमाकेदार एंट्री की है। यह भी माना जा रहा है कि दक्षिण भारत से आए tamilcinema की अलग जगह बनाने के साथ ही अब मलयाली फ़िल्में और Telugu सिनेमा के साथ दक्षिण भारत से ही कन्नड़ के सिनेमा ने भी हिंदी सिनेमा में अपने पांव जमा दिए। पिछले दिनों kgfchapter2, कांतारा, विक्रम राणा और जेम्स जैसी फ़िल्मों ने करोड़ों रुपए की कमाई करके यह बता दिया कि अब न केवल Telugu, Tamil और Malayalam फ़िल्मों का परचम हिंदी सिनेमा के जगत में लहरा रहा है, बल्कि Tamil के साथ Kannada cinema ने भी अब अपनी जगह धीरे धीरे बनानी शुरू कर दी है। मैं आपको बताऊँगा कि कैसे चुपके से पांव जमाते हुए Kannada cinema अब बाकी की दक्षिण भारतीय फ़िल्मों के साथ आगे बढ़कर हिंदी सिनेमा का दामन थाम रहा है और लोगों को आकर्षित कर रहा है। मैं रामकिशोर पारचा, नई दिल्ली से DIFF NEWS के लिए। जो लोग 60 और 70 के दशक से फ़िल्में देखते रहे हैं, उन्हें पहचान होगी कि वैल्यूज, परिवार और दुनिया समाज को दिखाने के लिए दक्षिण भारत से आई फ़िल्मों की रीमेक हिंदी सिनेमा में खूब होती रही हैं। यही नहीं, कहानियों का आदान प्रदान और उनके निर्देशकों द्वारा हिंदी में बनाई गई फ़िल्में भी खूब हिट रही हैं। लेकिन अब थोड़ा मसला और थोड़ा सा माहौल बदला है। आज भी जो लोग सैटेलाइट के जरिए हिंदी सिनेमा के साथ दक्षिण भारत की डब फ़िल्में देखते हैं, वो जानते होंगे कि tamilcinema के बाहुबली, पुष्पा और आरआर जैसी फ़िल्मों ने अब Telugu सिनेमा को एक खास पहचान दिलवाने की कोशिश की है। जो लोग टीवी पर दक्षिण भारत से आई डब फ़िल्मों के दीवाने हैं, वो जानते हैं कि पहले tamil फिल्मों का बोलबाला था, लेकिन अब बाहुबली, पुष्पा और आरआर जैसी फ़िल्मों ने Telugu सिनेमा को एक नई पहचान दिलाई है। उसके साथ ही के जी एफ टू, कांतारा और जेम्स जैसी फ़िल्मों ने सैंडलवुड यानी kannadacinema को भी एक नया स्वरूप और बाजार दे दिया है। खबर तो ये भी है कि इस साल कन्नड़ फिल्मों ने 2000 करोड़ रुपए से ज्यादा की कमाई कर ली है। माना जा रहा है कि कन्नड़ फिल्मों की दुनिया भर में कमाई इतनी है कि आप हिंदी फिल्मों की हालत देखकर चौंक जाएंगे। इन फिल्मों में के जी एफ टू ने 1250 करोड़ रुपए, कांतारा ने 400 करोड़, विक्रांत राणा ने एक सौ अट्ठावन और जेम्स ने एक सौ इक्यावन और ट्रिपल सेवन चार्ली ने 105 करोड़ रुपए की कमाई करके बाकी की सभी साउथ इंडियन फिल्मों को पीछे छोड़ दिया है। जो लोग सिनेमा को समझते हैं वो अच्छे से जानते हैं कि हिंदी दर्शकों के क्षेत्र में या कहें बाजार में दक्षिण भारत से आने वाली फिल्मों का आंकड़ा बहुत बड़ा है, लेकिन kannadacinema के इस बार की 2000 करोड़ रुपए की कमाई के मामले में पिछले रिकॉर्ड टूट गए हैं। भारतीय सिनेमा के इतिहास को देखें या उसके बाजार को, kannadacinema का मार्केट 5 से 10% ही रखा गया था, लेकिन इस साल 2000 करोड़ रुपए कमाकर kannadacinema ने तमिल और Telugu cinema को भी पीछे छोड़ दिया है। हालांकि Malayalam की फिल्म दृश्यम ने बेहतर कमाई की, लेकिन कन्नड़ फिल्मों के रिकॉर्ड को वो भी नहीं तोड़ पाई। फिल्म पंडितों की माने तो हिंदी, तमिल और Telugu के बाद अब kannadacinema का भी पर्दे पर रुपहला बोलबाला शुरू हो गया है। पहले हिंदी, Telugu, Tamil, Malayalam, कन्नड़, बंगला, मराठी, उड़िया, पंजाबी, गुजराती और भोजपुरी भाषाओं की फिल्में बनती तो रही हैं, लेकिन उनकी कमाई के आंकड़े बहुत कम थे। देखा जाए तो बॉलीवुड में इनका हिस्सा सबसे अधिक माना जाता था और बाकी का हिस्सा करीब 44 से 50% ही होता था। इसके बाद Telugu और tamilcinema की हिस्सेदारी 13 से 14% रही। Malayalam और kannadacinema करीब 5-5% के साथ चौथे और पांचवें नंबर पर ही आते थे, लेकिन बाकी बचे दूसरे सिनेमा तो किसी गिनती में ही अभी तक अपनी जगह नहीं बना पाए हैं। भोजपुरी की फिल्मों को अगर हम देखें तो जब तक रवि किशन फिल्मों में काम कर रहे थे या मनोज तिवारी थे तो फिल्में अपना नाम कमा जाती थीं, पर भोजपुरी के साथ पंजाबी, मराठी, बंगला फिल्मों ने अब अपनी मार्केट को धीरे-धीरे छोड़ना शुरू कर दिया है। हिंदी सिनेमा भी पटकनी खा गया है और इस हफ्ते आई सर्कस तो चारों खाने चित हो गई। ऐसे में हिंदी दर्शकों की सारी उम्मीदें दक्षिण भारत से आने वाली तमिल, Telugu और kannadacinema की फिल्मों पर जम गई हैं। माना जाता है कि kannadacinema अपने साहित्य और अपने प्रस्तुतिकरण के मामले में सबसे आगे है और अगर मीनिंगफुल सिनेमा देखना हो तो malyalamcinema की तरफ ही लोग भागते हैं, पर तमिल और telgucinema एक प्रोफेशनल और कमर्शियल सिनेमा माना जाता है। और पिछले दिनों रिलीज होने वाली कन्नड़ की फिल्में यानी सैंडलवुड से आई हिंदी में डब फिल्में के जी एफ टू, कांतारा, विक्रांत राणा जेम्स और चार्ली जैसी फ़िल्मों ने कमाई के ही नहीं, बल्कि लोकप्रियता के भी सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए। हालाँकि हिंदी दर्शकों के लिए रजनीकांत और कमल हासन से बड़ा नाम दक्षिण भारत में आज भी कोई नहीं है, लेकिन पिछले दिनों जूनियर एनटीआर जैसे Telugu सितारों ने भी हिंदी सिनेमा के लोगों में अपनी जगह बनाई है। यही नहीं, Kannada cinema के सुपरस्टार यश ने तो अपनी पहली ही फ़िल्म केजीएफ से देश भर में तहलका मचा दिया। अल्लू अर्जुन आर आर से रामचरण और जूनियर एनटीआर तो चर्चा में आई ही। कन्नड़ के सुपरस्टार यश के साथ ऋषभ शेट्टी को भी कंतारा जैसी फ़िल्म से अब सुपरस्टार का दर्जा मिल गया। एस एस राजमौली की Telugu film are are ने दुनिया भर में जब 1200 करोड़ रुपए की कमाई की और हिंदी में 275 करोड़ रुपए कमा डाले तो मान लिया गया कि यह फ़िल्म इस साल की सबसे बड़ी हिट हो गई। लेकिन जैसे ही के जी एफ़ टू, कांतारा, विक्रांत राणा, जेम्स और चार्ली के आंकड़े देखे गए तो लोग आश्चर्यचकित रह गए। इन फ़िल्मों ने साढ़े चार सौ करोड़ रुपए की कमाई करके पिछली दक्षिण भारत से आई फ़िल्मों की कमाई के सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए। सुपरस्टार यश की फ़िल्म ने तो सिनेमा घर पर लंबे समय बाद हाउसफुल के बोर्ड टंगवाए और पहले ही दिन चौवन करोड़ रुपए का बॉक्स ऑफ़िस कलेक्शन करके धूम मचा दी। हालाँकि 2018 में केजीएफ का पहला चैप्टर सुपरस्टार शाहरुख खान की फ़िल्म ज़ीरो के साथ रिलीज़ हुआ था, तब किसी ने सोचा तक नहीं था कि किंग खान की फ़िल्म केजीएफ चैप्टर के सामने चारों खाने चित्त हो जाएगी। खबर तो यह भी है के जी एफ़ टू के बाद अब उसका तीसरा भाग यानी के जी एफ़ थ्री भी जल्दी ही रिलीज़ किया जाएगा। इसके साथ ही अगर हम कांतारा, विक्रांत राणा, जेम्स और चार्ली जैसी फ़िल्मों की बात करें तो छोटे से बजट यानी 15 करोड़ से लेकर 80 करोड़ तक के बजट में बनाई गई इन फ़िल्मों ने पहले ही हफ्तों में अपनी कमाई के सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए। अगर आप ध्यान देंगे तो पता चलेगा कि किच्चा सुदीप की विक्रांत राणा ने दुनिया भर में एक सौ अट्ठावन करोड़ रुपए से ज़्यादा कमाए, जबकि पुनीत राजकुमार की फ़िल्म जेम्स ने एक सौ इक्यावन करोड़ रुपए और 777 चार्ली को न केवल हिंदी दर्शकों ने पसंद किया, बल्कि उसने भी 110 करोड़ रुपए से ज़्यादा की कमाई करके सबको चौंका दिया। वैसे तो माना जा रहा है कि telgucinema कमाई के मामले में सबसे ऊपर है, लेकिन तमिल इंडस्ट्री और अब बॉलीवुड के बाद Kannada cinema यानी सैंडलवुड भी कमाई के मामले में आगे निकलता हुआ दिखाई दे रहा है। जहाँ तक कन्नड़ की बाकी की फ़िल्मों की बात है तो कन्नड़ के निर्माता मानते हैं कि अब वे अपनी फ़िल्मों को पैन इंडिया घोषित करके रिलीज़ कर सकते हैं, जिनमें खास तौर से विजय आनंद, कब्जा, केडी द डेविल और सालार जैसी फ़िल्मों के नाम ही शामिल नहीं है, बल्कि 2000 करोड़ रुपए से ज़्यादा की कमाई कर चुके Kannada cinema को अब हिंदी के साथ उसके चैलेंज के रूप में भी देखा जा रहा है। मैं रामकिशोर पारचा, नई दिल्ली से DIFF NEWS के लिए।